नमस्कार दोस्तों, 9 दिसंबर 2020 के Daily Editorial Discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। पहला है the dangers of misplaced optimism. देखिए यहाँ पे सरकार, जैसे कि फॉर एग्जांपल फर्स्ट क्वार्टर में हमारी जो इकॉनमी थी 24% नीचे गई, दूसरे क्वार्टर में 7.5% नीचे गई। तो सरकार ये बोल रही कि देखिए अब जो कॉन्ट्रैक्शन का रेट है वो घटता जा रहा है और ओवरऑल अगर आप पहले क्वार्टर के फिगर को दूसरे क्वार्टर के फिगर से कंपेयर करेंगे तो 20% से ज़्यादा का इंक्रीज है। तो सीपी चंद्रशेखर साहब यहाँ पे ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट एक प्रकार का ऑप्टिमिज्म दिखाने की कोशिश कर रही है इकॉनमी में, जबकि गवर्नमेंट को जो करना चाहिए वो नहीं कर रही है। अभी गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए और क्या गवर्नमेंट नहीं कर रही है, ये अकॉर्डिंग टू सीपी चंद्रशेखर साहब क्या है, ये मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। और मैं आपको बता दूं सीपी चंद्रशेखर साहब फॉर्मर प्रोफेसर हैं centre for economic studies and planning Jawaharlal Nehru university के। तो चूंकि ये centre for economic studies and planning की फैकल्टी है, तो कहीं ना कहीं इकोनॉमिक्स के फील्ड में जो इनके आइडियाज़ हैं वो पोटेंट होंगे, तो इनको देखते हैं। फिर बात करते हैं अगले आर्टिकल पे, in Stanford ranking hope for Indian science. देखिए रिसेंटली स्टैनफोर्ड के यूनि-, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट ने एक डाटाबेस बनाया है। लगभग 1,60,000 साइंटिस्ट जो कि दुनिया के टॉप 2% साइंटिस्ट हैं, उनका जा-, डाटाबेस बनाया गया है कि कौन सबसे ज़्यादा इसमें फेमस है, किसने सबसे ज़्यादा पब्लिकेशंस इशू किए हैं। ओवरऑल इन डाटाबेस के आधार पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट फीस, फील्ड में इन्वॉल्व दुनिया भर के जो साइंटिस्ट हैं उनकी एक लिस्ट तैयार की गई है। उसमें इंडिया के कौन-कौन से साइंटिस्ट आ रहे हैं, कौन-कौन से फील्ड से आ रहे हैं, कौन-कौन से टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट से आ रहे हैं और यहाँ पे क्या एक एनालिटिकल ट्रेंड हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इसके बारे में बात की गई है, तो इसको बताऊंगा। नेक्स्ट आर्टिकल है फ्रेश विस्टा। देखिए सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट की बात हो रही है, सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि हमारे मना करने के बावजूद भी आप कंस्ट्रक्शन करते जा रहे हो। गवर्नमेंट ने बोला कि नहीं भाई, 10 दिसंबर को हमारा जो फाउंडेशन स्टोन की लेइंग सेरेमनी हम बस वो करेंगे, अभी कोई फिजिकल कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, जब आप बोलोगे तभी करेंगे। तो कुछ नया नहीं है, इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस कर नहीं रहा। ये जो आर्टिकल है कांस्टेंट विजिलेंस, इसमें कोई बहुत कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी है। देखिए रिसेंटली 5 टेरर सस्पेक्ट्स को दिल्ली में अरेस्ट किया गया है। सुनने में आ रहा है कि ये जो खत्म हो चुका खालिस्तानी मूवमेंट है, खालिस्तानी मूवमेंट मतलब कि पंजाब को हम एक अलग कंट्री बनाएंगे, पंजाब इंडिया का पार्ट नहीं है। तो यहाँ पे कुछ सिख एक्सट्रीमिस्ट पंजाब को इंडिया से अलग करना चाहते थे, इसको खालिस्तानी मूवमेंट बोलते थे। अभी के लिए खालिस्तानी मूवमेंट खत्म हो चुका है। तो यहाँ पे ये बात 2-3 इंस्टेंसेस को उठा के और कोई कंक्रीट इंस्टेंसेस दे भी नहीं रखे हैं, ये बोला जा रहा है कि भाई इस खालिस्तानी मूवमेंट को सपोर्ट दिया जा रहा है, जबकि मैं आपको बता दूं कि पंजाब के अंदर जो हमारे सिख लोग रहते हैं उनके वो भी सपोर्ट नहीं करते इस मूवमेंट को। एक बहुत छोटा सा तबका है जो इस खालिस्तानी मूवमेंट को सपोर्ट करता है। ओके, इसके साथ साथ कश्मीर में भी थ्रेट है। जब से जम्मू एंड कश्मीर की जो स्टेट आइडेंटिटी है वो गई है, तब से इन्फिल्ट्रेशन पाकिस्तान की तरफ से बढ़ गया है, थोड़े बहुत जो वायलेंस वाले इंसिडेंट्स हैं वो बढ़ गए हैं। तो यही सब बातें इस आर्टिकल में बताई जा रही हैं, बट कोई कंक्रीट इन्फॉर्मेशन नहीं है, इसलिए अलग से मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं किया।
फिर ये आर्टिकल है मरगाजी फेस्टिवल। देखिए इसमें भी कुछ खास नहीं बताया गया दोस्तों, ये बताया गया जी कोविड नाइन्टीन का लॉकडाउन लग गया, जो अलग अलग आर्टिस्ट थे जैसे कि म्यूजिशियंस हो गए, ड्रामा करने वाले लोग हो गए, डांस करने वाले लोग हो गए, वो ऑनलाइन आ गए, वो वर्चुअल आ गए, ठीक है ना। लॉकडाउन के बाद बहुत कम पेड इवेंट्स हुए हैं, डिजिटल कॉन्सर्ट्स बहुत ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं। कहीं ना कहीं डिजिटल कॉन्सर्ट्स पहले भी हुआ करते, जैसे A I R all India radio पे आके गाते थे लोग, डी डी दूरदर्शन टीवी पे आके लाइव टेलीकास्ट होता था, बट कहीं ना कहीं अब ये बताया जा रहा है कि जो ऑनलाइन कॉन्सर्ट्स की वैल्यू है वो ज़्यादा बढ़ गई है। तो इन सब चीज़ों के बारे में कुछ पॉइंट बोली जा रही है दोस्तों, यहाँ पे कुछ खास तो नहीं बताया गया है। एक्चुअली में इस आर्टिकल में संजय सुब्रमण्यम साहब जो कि अपने जो कि एक कर्नाटिक वोकलिस्ट हैं, वो अपनी जर्नी एक्चुअली में बता रहे हैं कि भाई लॉकडाउन के बाद मैंने अपने कैसे कंटेंट को इवॉल्व किया, मैंने कैसे यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड की, तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। तो कोई कंक्रीट इन्फॉर्मेशन रिलेटेड नहीं है म्यूजिशियन से रिलेटेड, बस वो अपनी स्टोरी बता रहे हैं और अपनी स्टोरी को बाकी थोड़ी बहुत जो म्यूजिशियंस हैं उनकी स्टोरी के साथ कंपेयर कर रहे हैं। ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, the rise of artificial intelligence economy. इसमें कुछ बहुत कंक्रीट स्टैटिस्टिक्स दे रखे हैं जो कि बहुत काम आएंगे। तो इस आर्टिकल को मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्यों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से हम लोग अपनी पाँच ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी का सपना पूरा कर सकते हैं 2025 तक, कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जॉब बनाने में हमारी इकॉनमी को आगे बढ़ाने में यूजफुल है, सब पॉइंट्स को हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। फिर बात करते हैं लेसन्स फ्रॉम हैदराबाद। देखिए ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के इलेक्शन हुए। अब यहाँ पे डिविजिव पॉलिटिक्स की बात की जा रही है। वो डिविजिव पॉलिटिक्स चाहे किसी एक ऐसी पार्टी से है जो कि है ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन, ये जो असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी है, दूसरी बीजेपी की बात कर लीजिए, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ऑथर ये बोल रहा है कि जो दोनों पार्टीज है ना, वो दोनों ही एक सेक्युलर अप्रोच लेके नहीं चल रही हैं, सेक्टेरियन अप्रोच लेके चल रही हैं। इस आर्टिकल को देखिए लिखा किसने, इस आर्टिकल को लिखा है मोहम्मद अयूब साहब ने। अक्सर कर इनके आर्टिकल the Hindu में छपते हैं, डिस्टिंग्विश्ड प्रोफेसर हैं, emeritus of international relations Michigan State University के। क्या बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि ये जो A I M I M Owaisi साहब की पार्टी है, देखिए ये कहीं ना कहीं कम्युनल पोलराइजेशन करती है। उस कम्युनलाइजेशन पोलराइजेशन कम्युनल पोलराइजेशन चलते जो सेक्युलर पार्टियां हैं ना, उनके वोट कट जाते हैं। तो सेक्युलर पार्टी के वोट काट के ये जो ओवैसी साहब की पार्टी है, ये बीजेपी को मौका दे रही है हैदराबाद की पॉलिटिक्स में घुसने का। ओवरऑल अगर आप देखो यहाँ पे तो बीजेपी ने काफ़ी सारे वोट्स यहाँ पे जीते हैं, but overall complete majority BJP को भी नहीं मिली है। सबसे ज़्यादा वोट शेयर है वो तेलंगाना राष्ट्र समिति का है, बट तेलंगाना राष्ट्र समिति भी पूरी तरीके से मेजॉरिटी में नहीं है। तो ओवरऑल देखा जाए तो तेलंगाना राष्ट्र समिति ने बहुत सारे वोट जीते हैं, बीजेपी ने बहुत सारे वोट जीते हैं। तो ओवरऑल जो पॉलिटिक्स बताई जा रही है इस आर्टिकल में, वैसे तो देखिए कम्युनल पॉलिटिक्स और पार्टी वाइज पॉलिटिक्स है, पार्टीज की बुराई कर रखी है यहाँ पे, बट ये बता रखा है कि कैसे हैदराबाद में, अब देखिए जिस इलाके में इलेक्शंस हुए हैं वहाँ पे वन थर्ड आबादी मुस्लिम्स की है, उनको पोलराइज करने में ये जो A I M I M party है कोई कसर नहीं छोड़ती। उसके चलते बीजेपी जैसी पार्टीज को, ये ऑथर बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ, मौका मिलता है कि वो हैदराबाद में एंट्री मारे और कहीं ना कहीं पोलराइजेशन करके चीज़ों को आगे बढ़ाए। तो यहाँ पे ये भी बोला जा रहा है कि बीजेपी जैसी पार्टी जो कि एक पैन इंडिया पार्टी है, नेशनल गवर्नमेंट उसने बना रखी है, तो उससे ये एक्सपेक्ट नहीं किया जाता कि वो सेक्युलर पॉलिटिक्स को छोड़ के पोलराइजेशन को फॉलो करे, तो फिर जो A I M I am कर रहा है वही बीजेपी कर रही है। तो ये सब बातें यहाँ पे बोला जा रहा है। और ये बोला जा रहा है कि कांग्रेस तो बिल्कुल खत्म सी हो गई है, कांग्रेस का कोई मेजर प्रेजेंस है ही नहीं इस इलेक्शन में। और साथ साथ तेलंगाना राष्ट्र समिति जो पहले गवर्नमेंट बना के बैठी थी, उसकी जो आप कह सकते हो ना कि, अ, फेमसनेस थी, उसकी जो यूटिलिटी थी वो इसलिए भी कम हो गई क्योंकि जब हैदराबाद फ्लड्स आए थे तो उस समय पे जिस प्रकार का रिस्पॉन्स एक्सपेक्ट किया गया था तेलंगाना राष्ट्र समिति की सरकार की तरफ से, उस प्रकार का रिस्पॉन्स लोगों को मिला नहीं। तो ये सब इस आर्टिकल में बताया गया, अलग से डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। अब आते हैं हम लोग rise of the AI economy पे। They three areas need attention if India is aiming to become artificial intelligence power house of the world. क्या बोला जा रहा है दोस्तों यहाँ पे, देखिए इस पैंडेमिक ने हमको बहुत सी चीज़ें सिखाई हैं, काम करने के तरीके बहुत अलग तरीके से हमारे सामने आए हैं, और potential of technology, artificial intelligence और मशीन लर्निंग की टेक्नोलॉजीज का पोटेंशियल क्या है इसके बारे में हमने जाना है। तो सबसे पहले तो आप देखिए कि भैया कोविड नाइन्टीन के पैंडेमिक से लड़ने के लिए health care professionals, medical researchers, public health authorities, local administration, ये ज़बरदस्त तरीके से लोकल लेवल पे काम कर रहे हैं। इनकी मदद की है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के मॉडल्स ने। कैसे मदद की है कि भैया कोरोना वायरस के केसेस किस जगह पे स्पाइक हो रहे हैं और आगे आने वाले फ्यूचर में ये ट्रेंड किस जगह पे एग्रेवेट हो सकता है, इस चीज़ को आइडेंटिफाई करना। और ये किसकी वजह से हुआ है, तो ऑब्वियसली बात है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग की वजह से हुआ है। फिर यहाँ पे अगर आप देखें दोस्तों तो लॉकडाउन के चलते इंटरनेट कंजम्पशन बहुत तेजी से बढ़ गया। वो ऑब्वियसली बढ़ना है। देखिए पहले लोग ऑफिस जाते थे, सब कुछ करते थे, 25 मार्च के बाद लोग घर में बैठ गए। अभी जो घर में बैठा है वो क्या करेगा, ठीक है, मेरे जैसा आदमी यूट्यूब की वीडियोस बनाएगा। नॉर्मल का केस में अगर मेरे पास कुछ नहीं होता तो मैं ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे मनी हाइस्ट या फिर द डार्क करके कोई सीरियल देख रहा होता नेटफ्लिक्स पे, यही होता है। तो कहीं ना कहीं इंटरनेट से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनका कंजम्पशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया। एक एनालिसिस है डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की, उन्होंने बोला कि लॉकडाउन के अनाउंसमेंट के बाद 13% इंटरनेट कंजम्पशन बढ़ा है इंडिया में। और जब 13% इंटरनेट कंजम्पशन बढ़ा है तो जो डाटा यूज हो रहा है इंटरनेट पे वो भी तो बढ़ा है। भाई जब हम इंटरनेट पे जाते हैं, कोई वेबसाइट खोलते हैं, कोई सीरीज देखते हैं, तो हम डाटा कंज्यूम करते हैं। जब हम डाटा कंज्यूम करते हैं तो ओवरऑल जो डाटा फ्लो कर रहा है इंडिया के इंटरनेट इकोसिस्टम में वो ज़्यादा है। इस डाटा को एनालाइज करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू आप कुछ चीज़ें निकाल सकते हो। जैसे गोल्ड माइंस होती है ना, कि खनन कर करके आपने कोयला निकाल लिया, सॉरी सोना निकाल लिया, खनन कर करके कोयला निकाल लिया, तो माइंस में से सोना निकलता है। उसी प्रकार से इस इंटरनेट की भीड़ में से भी आप कुछ ऐसी पोटेंट इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो जिसकी कीमत सोने से कम नहीं होगी। तो कोविड 19 के बाद ये जो इंफॉर्मेशन ब्लास्ट हुआ है, इस इंफॉर्मेशन ब्लास्ट का फायदा उठाना ही यहाँ पे मेन पर्पस है। फिर इंडिया की बात की जाए तो देखिए इंडिया के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इकोसिस्टम ने अपनी कैपेबिलिटी को बहुत बढ़ाया है। अगर आप बात करें तो नीति आयोग की जो नेशनल स्ट्रेटजी है फॉर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जो कि बोलती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर ऑल, इसमें इंक्लूसिव ग्रोथ की बात की गई है, health care, agriculture, education, smart cities, infrastructure की बात की गई, स्मार्ट मोबिलिटी, ट्रांसपोर्टेशन, ये सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लेड सॉल्यूशन से बढ़ाने की बात की गई है। फिर अगर आप बात करो तो तेलंगाना, कर्नाटका, तमिलनाडु और महाराष्ट्र की सरकार ने बहुत सी ऐसी पॉलिसीज और स्ट्रेटजीज अडॉप्ट की हैं जिससे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ज़्यादा अडॉप्ट किया जा सके काम करने में। टेक्नोलॉजी कंपनीज ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सेंटर फॉर एक्सीलेंस बना रखे हैं ताकि ग्लोबल क्लाइंट्स को कैटर किया जा सके, और ये भी एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन है ताकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी के लिए अगर दुनिया भर के लोग इंडिया में सेटअप कंपनी से फायदा लेंगे तो भाई इससे बेटर तो कुछ हो ही नहीं सकता। इंडिया में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बेस्ड एक थ्राइविंग स्टार्टअप इकोसिस्टम है जहां पे कटिंग एज सॉल्यूशन के प्रयोग से स्मार्ट फार्मिंग, कैंसर स्क्रीनिंग, इन सब चीजों का प्रयोग किया जा रहा है। जो हमारा टैलेंट पूल है, यानी वो लोग जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग में इन्वॉल्व हैं, वो भी बढ़ रहे हैं। अभी के लिए आप देखिए इंडिया में 5 लाख से ज्यादा लोग हैं जो इन टेक्नोलॉजीज पे काम कर रहे हैं। तो इंडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का पावर हाउस बन सकता है आगे आने वाले समय में। हमारी कंट्री में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बेस्ड इकोनॉमी के बढ़ने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, कोई कमी नहीं है। और देखिए इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ भी इससे बढ़ेगी। नास्कॉम का यह कहना है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारी इंडिया की जीडीपी में 2025 तक 450 से 500 बिलियन डॉलर कंट्रीब्यूट कर सकती है। और गवर्नमेंट का सपना है कि 2025 तक हम अपने देश को एक 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाएं। तो हमारा देश अगर 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बन जाता है और नास्कॉम की बात सही हो जाती है कि 450 से 500 बिलियन डॉलर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जा रहा है, तो हमारी पूरी जीडीपी का 10% कहां से जा रहा होगा? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, जिसमें मेन सेक्टर्स कौन से होंगे? Consumer goods and retail, agriculture और तीसरा बैंकिंग एंड इंश्योरेंस। ओवरऑल बात की जाए तो वैसे तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बेसिस पे नौकरियां कमी होंगी, एम्प्लॉयमेंट कमी होगा, लेकिन इसका एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पे एक पॉजिटिव इफेक्ट भी आ सकता है। क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसा बोला जा रहा है 20 मिलियन टेक्निकल रोल्स बनेंगे, यानी 2 करोड़ टेक्निकल जॉबें बनेगी। और ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ना, ये भैया स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स के नीचे सॉल्यूशंस दे सकता है, साथ-साथ दूसरी सर्विसेज में भी इन्वॉल्व हो सकता है, जैसे लोन एप्लीकेशन प्रोसेसिंग को बढ़ाना, कस्टमर सर्विस को बढ़ाना, बेटर गवर्नेंस करना, सोशल इंपैक्ट करना। तो मतलब नाना प्रकार के फायदे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के। अभी आपको मैंने बता ही दिया कि जितना ज्यादा आप देख सको उतना ज्यादा हमको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का फायदा यहाँ पे हो सकता है।
अब कहीं कहीं भी आपको जरूरत पड़ सकती है क्वेश्चंस में कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के यूज का एक एग्जाम्पल दीजिए। तो भाई तेलंगाना में लॉकडाउन के दौरान जो तेलंगाना की पुलिस थी ना, उसने artificial enabled automated number plate recognition software निकाला। मतलब कि अब पुलिस रोड पे नहीं खड़ी है तो जो लोग ट्रैफिक रूल्स का या फिर लॉकडाउन के रूल्स का वॉयलेशन कर रहे हैं उनको कैसे पकड़ेंगे? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सॉफ्टवेयर पे बेसिस पे जो नंबर प्लेट थी एक कार की या बाइक की, उस नंबर प्लेट को रिकॉर्ड कर लिया रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर के थ्रू, तो वॉयलेशन पकड़े और फिर उनको चालान घर पे भेज दिया। तो भाई the pandemic has thus provided technology companies in the country a great opportunity to test their own capabilities to create solutions for fast evolving real world solution. नहीं, आज की डेट में जो सच में हमारे सामने परेशानियां खड़ी हैं, हमारी जो प्राइवेट टेक्नोलॉजिकल कंपनीज है वो किस हद तक इन परेशानियों से जूझने के लिए तैयार हैं, वो चीज़ यहाँ पे टेस्ट कर सकते हैं। किसके दौरान? पैंडेमिक के दौरान। तो हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लेड फ्यूचर के लिए तैयार हैं ताकि हम कॉम्प्लेक्स बिजनेस सॉल्व प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व कर सकें और कॉम्प्लेक्स सोशल इश्यूज को भी सॉल्व कर सकें। और इंडिया में जो इसका स्टेक है दोस्तों वो बहुत बड़ा है। हमारी जो डाटा माइनिंग है, मतलब हमारा जो डाटा जनरेशन है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है। कहीं ना कहीं हमारा पॉपुलेशन बड़े होने की वजह से हमारा जो टैलेंट डेवलपमेंट का पूल है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का पूल है, वो बहुत बड़ा है। अगर हम बात करें 2019 की, तो 2019 में we nearly doubled our artificial intelligence workforce to बहत्तर हजार फ्रॉम चालीस हजार। तो जो 2018 में चालीस हजार की फोर्स जनरेट हुई थी वो 2019 में बहत्तर हजार फोर्स जनरेट हुई। हालांकि 5 लाख लोग सीधे सीधे इन्वॉल्व हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड टेक्नोलॉजीज में इंडिया में। और कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों को देखते हुए पोटेंशियल बहुत दिख रहा है, तो हमें स्पीड पकड़ना चाहिए ताकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हम बहुत तेजी से इंक्लूड कर सकें। तो यहाँ पे यही सब बातें बोली जा रही हैं कि भाई इंडिया के लिए अगर टॉप प्रायोरिटीज की बात करिए तो हम कौन-कौन सी प्रायोरिटीज को पकड़ के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ा सकते हैं। तो पहली प्रायोरिटी तो हमने यहीं पे देखी, क्या है अपने टैलेंट को, सबसे पहले आप टैलेंट डेवलपमेंट करो, यानी कि जो लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इन्वॉल्व हैं उनके स्किल लेवल को आगे बढ़ाइए, उनको मौका दीजिए कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की फील्ड में आगे आ सके। तो first we need to do is to develop the talent, ये पहली चीज हो गई। दूसरी चीज हमको क्या करनी है कि भैया डाटा यूजेज से रिलेटेड पॉलिसीज को हमें इवॉल्व करना है। तो डाटा प्रोटेक्शन बिल इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो डाटा यूजेज, डाटा गवर्नेंस और डाटा सिक्योरिटी से रिलेटेड इंडिया में जो पॉलिसीज हैं वो बिल्कुल वेल डिफाइंड होनी चाहिए। ठीक है भाई, एक बैलेंस्ड अप्रोच से हमें डाटा को हार्नेस करना है और यूटिलाइज करना है, उसके लिए एक प्रॉपर लीगल फ्रेमवर्क की जरूरत है जो डाटा बेसिस को प्रॉपर तरीके से मॉनिटर करे। उसके बाद तीसरी चीज देखिए, डिजिटल टेक्नोलॉजी तो बढ़ गई है। डिजिटल टेक्नोलॉजी मतलब अलग-अलग प्रकार के जो डिजिटल इंटरवेंशन है वो बढ़ गए हैं, पर डिजिटल टेक्नोलॉजी का यूज उतना नहीं बढ़ा है। फॉर एग्जाम्पल आज की डेट में भी अगर आप पेट्रोल पंप पे ज्यादा जाते हो, ज्यादातर लोग एटीएम से कैश निकालेंगे और फिर जाके पेट्रोल पंप पे उस कैश से पेमेंट करेंगे। वो उस हद तक क्रेडिट कार्ड्स या फिर पेटीएम या बाकी जो ऑनलाइन टेक्नोलॉजीज उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे। तो मतलब digital technologies no doubt India में बहुत तेजी से आ रही है, बट डिजिटलाइजेशन इंडिया में ज़्यादा तेजी से नहीं आ रहा है। तो कहीं ना कहीं इसको आगे बढ़ाने की जरूरत है। ऑर्गेनाइजेशंस को क्या प्रॉब्लम हो रही है डिजिटलाइजेशन को बढ़ाने में, इसके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग की एल्गोरिदम्स मदद कर सकती हैं। कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशंस को डाटा मैनेजमेंट फ्रेमवर्क्स में इन्वेस्ट करने की जरूरत है, एआई मॉडल्स डेवलप करने की जरूरत है। बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। तो ये तीन चीजें थी दोस्तों जो हमने यहाँ पे देखा। नो डाउट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो फ्यूचर है हमारे देश में वो बहुत ज्यादा है। आर्टिकल लिखा है केशव मुरुगेश जी ने, ये W N S global services के सीईओ हैं और फॉर्मर चेयरमैन है ये नासकॉम के। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी दोस्तों। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अपने अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। The dangers of misplaced optimism, the government's economic recovery hype is off track and this is not a time for fiscal conservatism. भाई बहुत जबरदस्त यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। एस्टिमेट्स देखते हैं। एस्टिमेट ये है कि 2020-21 फाइनेंशियल ईयर के सेकेंड क्वार्टर में हमारी इकोनॉमी साढ़े सात परसेंट से नीचे गई थी, पहले क्वार्टर में 23.9 परसेंट से नीचे गई थी। अब बात यहाँ पे यह है कि गवर्नमेंट यहाँ पे एक हाइप बना रही है। गवर्नमेंट क्या बोल रही है? गवर्नमेंट ये बोल रही है कि पहले क्वार्टर के फिगर्स को अगर आप सेकेंड क्वार्टर के फिगर से कंपेयर करते हैं तो सेकेंड क्वार्टर के फिगर्स 23 परसेंट ज्यादा है फर्स्ट क्वार्टर के फिगर से। अब ये जो 23.9 परसेंट का फिगर था दोस्तों पहले क्वार्टर में इकोनॉमी के नीचे जाने का, that is compare to the same quarter in the previous financial year, यानी 2019-20 के अप्रैल मई जून के क्वार्टर में जो फिगर आए और 2019 ये 20-21 के अप्रैल मई जून के क्वार्टर में जो फिगर आया उसमें 23.9 परसेंट का डेक्रीमेंट हुआ। Same goes for the next quarter. तो अप्रैल मई जून के बाद अगला क्वार्टर आएगा जुलाई अगस्त सितंबर। लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट किस प्रकार से कंपैरिजन कर रही है? गवर्नमेंट बोल रही है कि भाई अप्रैल मई जून ये 2020-21 का क्वार्टर, और अगर आप कंपेयर करो जुलाई अगस्त सितंबर ये 2020-21 का क्वार्टर, तो यहाँ पे इससे लेके इसमें 23 परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है। और इसके चलते हाइप बना रही सरकार कि भाई देखिए अब हमारी इकोनॉमी बढ़ रही है चूंकि हमने रिस्ट्रिक्शंस हटा दिए हैं। ये सब बातें यहाँ पे सरकार ने बोली हैं। सरकार ने ये सब बातें कहाँ पे बोली हैं? फाइनेंस मिनिस्ट्री की मंथली इकोनॉमिक रिपोर्ट जो कि नवंबर की आई थी। सरकार यहाँ पे बात कर रही है कि वी शेप्ड रिकवरी हो रही है, resilience and robustness of Indian economy हमको यहाँ पे नजर आ रहा है। तो एक ऐसा ऑप्टिमिज्म सरकार यहाँ पे दिखाने की कोशिश कर रही है जो कि बहुत डेंजरस है। ऐसा कौन बोल रहा है? ऐसा सीपी चंद्रशेखर साहब बोल रहे हैं, क्योंकि ये कुछ भी अच्छा है ही नहीं, चंद्रशेखर साहब का यहाँ पे ये बोलना है। अब बात करते हैं लॉकडाउन की। देखिए लॉकडाउन में नो डाउट हमारा जो चीजों का प्रोडक्शन है वो कम हो जाता है, जो इन्वेंट्रीज हैं वो कम हो जाती है। ऑब्वियस सी बात है, जब लॉकडाउन लग गया, काम चल ही नहीं रहा इकोनॉमी में, तो कोई चीज प्रोड्यूस होगी ही नहीं, तो भाई सीधी सी बात है प्रोडक्शन लिमिट हो जाएगा। इससे एम्प्लॉयमेंट कम होगा, इनकम कम होगी, डिमांड कम होगा। ठीक है, जब लॉकडाउन को रिलैक्स किया गया तो प्रोडक्शन बढ़ना चाहिए। ठीक है, प्रोडक्शन के साथ साथ परचेजिंग पावर भी लोगों की बढ़नी चाहिए, चूंकि ऑब्वियसली बात है लॉकडाउन खुल गया तो लोग अपना पैसा अब खत्म कर सकते हैं, जो इन्वेंट्रीज पहले घट गई है वो बढ़नी चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं हमने अपने सेकेंड क्राइसिस में देखा है कि भाई ये हो नहीं रहा है इंडिया में, ना डिमांड बढ़ रही है, ना इन्वेंट्री उस लेवल पे बढ़ रही है और ना ही इन्वेस्टमेंट उस लेवल पे बढ़ रहा है। तो ये तीन चीजें यहाँ पे बताने की बात कर रहे हैं ऑथर, उसके बेसिस पे कह रहे हैं कि गवर्नमेंट ये जो हाइप बना रही है ना, इस हाइप का कोई मतलब है नहीं। फिर देखिए क्या बोला जा रहा है, with the lockdown induced adverse effect on demand, on the loss of jobs and livelihood, the increased indebtedness and bankruptcies precipitated by the crisis bound to be felt well after the restrictions are relaxed, the task of providing safety nets, reviving employment and spurring demand becomes crucial. क्या बोल रहे हैं? Lockdown induced adverse effect. Lockdown के इफेक्ट क्या है? लोगों की नौकरियां चली गई, लोगों के पास पैसे हैं नहीं, जिन लोगों के पास पैसे हैं वो खर्च नहीं करना चाहते हैं क्योंकि उनको लगता है कि आगे आने वाले समय में इस पैंडेमिक में उनकी कमाई खत्म हो सकती है, तो डिमांड कम हो गई। दूसरी बात, जो पर्सन, जो कॉर्पोरेट फैक्ट्री लगा के चीजों को प्रोड्यूस कर रहा है, वो ये डर रहा है कि हम चीजें प्रोड्यूस कर भी देंगे तो कोई खरीदने वाला नहीं, तो जब कोई खरीदने वाला नहीं तो हम क्यों बेकार में चीजें प्रोड्यूस करें, हमारा नुकसान। तो यहाँ पे रोल किसका आता है? यहाँ पे रोल आता है सरकार का। सरकार को डिमांड को स्पर करना है, सरकार को ये इंश्योर करना है कि लोगों के दिमाग में चीजें नहीं कि हाँ भाई डिमांड बढ़ जाएगी, इन्वेस्टमेंट करने वाले को लगे कि हाँ भाई चीजें बिकेंगी, और जो जॉब कर रहा है, जो चीजें खरीद रहा है, उसको लगे कि हाँ भाई आगे चीजों की अवेलेबिलिटी रहेगी, ऐसा नहीं है कि हमारी कमाई बिल्कुल खत्म हो जाएगी। सरकार ने क्या किया, ये सब चीजें मार्केट पे छोड़ दी हैं और मार्केट कभी भी इन फ्रंट्स पे डिलीवर नहीं कर सकता। अब सरकार ने ये कहा ही, मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैं नहीं बोल रहा हूं, यहाँ चंद्रशेखर साहब बोल रहे हैं। तो यहाँ पे सीधी सीधी बात है चंद्रशेखर साहब का, स्टेट एक्शन होना चाहिए और स्टेट एक्शन में क्या होना चाहिए, सब्सटैंशियली इनहेंस्ड एक्सपेंडिचर होना चाहिए। सरकार को पैसा ज्यादा खत्म करना चाहिए, capital expenditure, government capital expenditure ज्यादा होना चाहिए, गवर्नमेंट खर्चा ज्यादा करे, ओके। लेकिन गवर्नमेंट यहाँ पे खर्चा कम नहीं कर रही, मतलब ज्यादा नहीं कर रही, इनफैक्ट कम कर रही है। गवर्नमेंट यहाँ पे कौन से स्टेप को ले रही है, फिस्कल कंजर्वेटिज्म को ले रही है, ओके। सरकार यहाँ पे फिस्कल कंजर्वेटिज्म कर रही है जो कि बहुत काउंटर चला जाएगा, ऐसा यहाँ पे ऑथर बोले। देखिए इस सब चीजों के बारे में दोस्तों काफी बहस हुई है पहले, मैंने काफी ऐसे आर्टिकल्स आपके साथ डिस्कस किए जहां पे मैंने आपको ये बताया है कि कहीं ना कहीं बहुत सारे ऐसे इकोनॉमिस्ट हैं जो सरकार को इस बात पर क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि जिस समय पे आपको ज्यादा पैसा खत्म करना चाहिए उस समय पे आप पैसा खत्म कर ही नहीं रहे हो। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इंडिया में बात की जाए, इंडिया में जो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, और ये जो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है कांस्टेंट प्राइसेस पे, कांस्टेंट प्राइसेस मतलब आपने इन्फ्लेशन को इंक्लूड नहीं किया, तो ये private final consumption expenditure which accounts for 56% of GDP, यानी हमारी जीडीपी का 56% प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर से आता है, मतलब सरकार इसमें इन्वॉल्व नहीं है। ये पहले क्वार्टर में 27% से घटा और दूसरे क्वार्टर में 11% से घटा।
तो पहले क्वार्टर में 27 परसेंट का डेक्रीमेंट था प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में, दूसरे क्वार्टर में 11 परसेंट का डेक्रीमेंट था और 11 परसेंट का डेक्रीमेंट भी बहुत ज्यादा बड़ा है। ओके, तो शॉर्ट रन रिकवरी तो दिख रही है प्राइवेट कंजम्पशन डिमांड में, चूंकि लॉकडाउन हट रहा है, नेट इनकम और कंज्यूमर कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं उस लेवल पे नहीं है जिस लेवल पे ये पिछले साल में था या फिर आप कह लीजिए लॉकडाउन से पहले था। ओके, अब देखिए, पहली बात तो लॉकडाउन लग गया, प्रोडक्शन बंद हो गया। जब प्रोडक्शन बंद हो गया तो जो इन्वेंट्रीज थी वो डिप्लीट हो गई, जो हमारे पास चीजें स्टोर थी वो डिप्लीट हो गई। जैसे फॉर एग्जांपल स्विफ्ट गाड़ी, अभी स्विफ्ट गाड़ी लगातार उसकी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, लॉकडाउन लग गया तो स्विफ्ट गाड़ी बनना बंद हो गई, स्विफ्ट गाड़ी बनना बंद हो गई तो ऑब्वियस सी बात है इन्वेंट्री उसकी कम हो गई। तो क्या बोला जा रहा है, the direction of changes in stock levels has reversed with a fall of 21% in the first quarter turning into increase in stocking of 6.3%। यानी पहले क्वार्टर में जो स्टॉक पाइलिंग थी, यानी चीजों के बनने का जो लेवल था वो 21% घटा है, लेकिन सेकंड क्वार्टर में ये 6.3% बढ़ा है। ये जो इन्वेंट्री बढ़ने की वजह थी, काफी हद तक ये जो फेस्टिवल के दौरान लोगों ने खर्चा किया, इसको एक वजह बताया गया इन्वेंट्री के बढ़ने का। इसको सरकार ने दिखाया कि जेन्युइन रिबाउंड हो रहा है इकोनॉमी का, पर बहुत से ऑथर्स का बोलना है कि कोई जेन्युइन रिबाउंड इकोनॉमी का नहीं हो रहा है। तीसरी बात करते हैं कि भाई डिमांड साइड को आप थोड़ा बहुत बढ़ा भी दो, हल्का फुल्का डिमांड तो देखिए बढ़ी है, पूरी तरीके से सप्रेस नहीं है, लेकिन उसके चलते भी इन्वेस्टमेंट रिवाइवल नहीं हुआ है। जिस प्रकार से पहले इन्वेस्टमेंट हो रहा है उस प्रकार से इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है। ये किस चीज से पता चल रहा है? ये पता चल रहा है कैपिटल फॉर्मेशन से। अब आप बोलोगे कैपिटल फॉर्मेशन क्या होता है? कैपिटल फॉर्मेशन आप ये समझिए दोस्तों कि मान लीजिए किसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए फैक्ट्री लगाई गई, तो साइकिल को बनाने के लिए एटलस साइकिल्स ने एक नई फैक्ट्री लगाई, तो ये क्या हो जाएगा? ये कैपिटल फॉर्मेशन होगा। पहले क्वार्टर में जो कैपिटल फॉर्मेशन था वो नेगेटिव 47% हुआ, दूसरे क्वार्टर में माइनस सात परसेंट। यानी वो कैपिटल एसेट्स जो चीजों को बनाते हैं हमारी इकोनॉमी में, वो कैपिटल एसेट्स ही घट गए हैं, तो वो कैपिटल एसेट्स ही घट गए हैं, तो ऑब्वियसली बात है जो चीजें बनती हैं वो भी तो घट ही जाएंगी ना। तो कहीं ना कहीं इस डिमांड के कम होते और कोरोना पैंडेमिक की वजह से जो इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी आई उसके चलते इन्वेस्टमेंट कम हुआ, जिसके चलते कैपिटल फॉर्मेशन भी हमारे इकोनॉमी में कम हुआ। इसीलिए यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरी है कि गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर प्रोएक्टिव बेसिस पे हो, but government expenditure proactive basis पे नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे हमारी सरकार को क्रिटिसाइज किया चंद्रशेखर साहब ने। सरकार क्या बोल रहे हैं, दिल्ली में जो सरकार बैठी उसने स्पेंडिंग को पूरी तरीके से रोक दिया, ना ही केवल केंद्र के लेवल पे, राज्यों के लेवल पे भी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप केंद्र के लेवल की बात करिए तो अगर आप फिगर्स उठा के देखते हो office of the controller general of accounts के, तो 2021 के जो 2021 के जो पहले सात महीने हैं, अप्रैल से लेके अक्टूबर के, यहाँ पे ये पता चलता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो टोटल एक्सपेंडिचर है that is 55 percent for the budget of 2020-21, यानी 20-21 का जो बजट तैयार किया गया था उसका केवल 55 परसेंट पैसा सरकार ने अप्रैल से अक्टूबर में खत्म किया है। और ये बोला जा रहा है कि कोरोना का पैंडेमिक ना आया होता तो भी ये जो 55 परसेंट का खर्चा है ना, ये बहुत कम है। आप देखिए दोस्तों, नॉन कोविड नाइनटीन ईयर की बात करिए 2019-20 की, 2019-20 में जितना पैसा एलोकेट किया गया था उस पैसे का 59 परसेंट सरकार ने खत्म किया अप्रैल से अक्टूबर में। 2019-20 की बात हो रही है। और 2020-21 में जब कोरोना की महामारी ने तोड़ रखा इकोनॉमी को, तो अप्रैल से अक्टूबर के टाइम पीरियड में सरकार ने केवल 55 परसेंट पैसा खत्म किया। तो ओवरऑल जहाँ पे सरकार को पैसा ज्यादा खत्म करना चाहिए था अपने बजट एलोकेशन के एज अ प्रोपोर्शन का, वहाँ पे सरकार कम खत्म कर रही। 2019-20 में पहले सात महीने में सरकार ने लगभग 59 परसेंट खत्म किया और इस साल तो 55 परसेंट पे ही रुक गया। फिर बात करते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर की। कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब एसेट्स बनाना। तो भैया अप्रैल टू अक्टूबर अगर 2019 की बात करिए तो सरकार का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर था वो था 60 परसेंट, मतलब पूरे साल के बजट में कैपिटल एक्सपेंडिचर में जितना भी पैसा अलॉट किया गया उसका पहले सात महीने में सरकार ने खत्म किया 60 परसेंट। इस साल अप्रैल टू अक्टूबर 2020-21 में सरकार ने खत्म किया केवल 48 परसेंट। कुल मिला के बाद दोस्तों यहाँ पे यह है कि सरकार को जब पैसा ज्यादा खत्म करना चाहिए, सरकार पैसा ज्यादा खत्म कर नहीं रही है। जीएसटी रेवेन्यू के केस का आपको पता है भाई, जीएसटी कंपनसेशन लॉस सरकार ने एक्ट ऑफ गॉड के चलते स्टेट गवर्नमेंट को देने को मना कर दिया। कुछ पार्ट अमाउंट तो सरकार ने दिया है, ठीक है, खुद ही लोन उठा के, बट मैक्सिमम अमाउंट मना कर दिया, उस चीज को भी मैंने यहाँ पे कवर किया है, जिसके चलते पूरा जीएसटी कंपनसेशन स्टेट्स के पास नहीं पहुँचा, तो स्टेट के पास भी पैसों की कमी हो गई भाई, तो स्टेट भी पैसा नहीं खत्म कर पा रहे हैं। फिर यहाँ पे बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट फिगर की, और वो है government final consumption expenditure. Private consumption expenditure तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर की बात करते हैं। फर्स्ट हाफ ऑफ 2019-20, पहले हाफ ऑफ 2019-20 को अगर पहले हाफ ऑफ 2018-19 से आप कंपेयर करोगे तो फर्स्ट ऑफ ऑफ हाफ ऑफ 2019-20 में 10% बढ़ा गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। लेकिन अगर आप फर्स्ट हाफ ऑफ 2020-21 की बात करो when compare to first half of 2019-20, तो 2020-21 में government final consumption expenditure declined by 4%। ठीक है, तो declined by 4% in the first half of 2020-21, जबकि इसको बढ़ना चाहिए था। सरकार की तरफ से स्टिमुलस आया, बट ऑथर कह रहे हैं कि एक हाफ हार्टेड स्टिमुलस आया है। पहले क्वार्टर में गवर्नमेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर केवल 16% से बढ़ा है, लेकिन दूसरे क्वार्टर में गवर्नमेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर 22% से घटा है। तो अगर आप गवर्नमेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर को 22% से घटा रहे हो तो वेलफेयर एक्सपेंडिचर्स में जो खर्चा जा रहा है, जो फूड सब्सिडीज आप जा रहे हैं, जो पीडीएस डिस्ट्रीब्यूशन आप दे रहे हैं, जो नरेगा रूरल अर्बन जो हमारी एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम है, उसमें पैसों का वो एलोकेशन कम होगा। और पैंडमिक के दौरान अगर इस प्रकार की चीज़ों में पैसों का एलोकेशन अगर कम होता है तो लॉन्ग टर्म में ये इंडिया की इकोनॉमी को बहुत नुकसान पहुंचाएगा, क्योंकि इनफैक्ट गरीबों को और गरीब कर देगा। तो फिर एंड में फिर सीपी चंद्रशेखर साहब एक बात और कर रहे हैं कि यहाँ पे फिजिकल कंजर्वेटिज्म को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, मतलब कि जो वेलफेयर प्रोग्राम थे कि गरीबों को कुछ हम लोग सुविधाएं प्रोवाइड करें वो कम करे जा रहे हैं, और at the same time labour codes और फार्मर्स बिल लाए जा रहे हैं। कहीं ना कहीं कॉर्पोरेट्स को एक क्लियर कट फेवर है और गरीबों को क्लियर कट मारना है। ये कौन बोल रहा है? ये सीपी चंद्रशेखर साहब बोल रहे हैं। एंड में ये भी बोल रहे हैं कि ये जो वी शेप रिकवरी है ना, ये एक फार्स है, ये बस सरकार दिखा रही है, क्योंकि सरकार ऑब्वियसली बात है कॉर्पोरेट्स में ज्यादा भरोसा कर रही है, लोगों को सीधे मदद करने में कम भरोसा रख रही है, लॉन्ग टर्म में ये चीज काम आने वाली है नहीं। अब किस हद तक सरकार सही है और किस हद तक सीपी चंद्रशेखर साहब सही है, ये तो देखिए भाई समय ही बताएगा। हमारा काम है बस चीजों को समझ के एनालिसिस करना। फाइनल आर्टिकल चलते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। In Stanford ranking hope for Indian science, its grading of scientist could provide much needed impetus in the background of National Research Foundation plan. क्या बोला जा रहा है यहाँ पे? देखिए, अगर आप एंशिएंट इंडिया की बात करिए, हम बोला जाता है कि एंशिएंट इंडिया में जो हमारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी था वो दुनिया से, उस समय की कंटेम्प्रेरी दुनिया से बहुत ज़्यादा था। इंटेलेक्चुअली उस समय के ग्रीक फिलोसफर से हम लोग आगे थे। आप देखिए साइंस में कहीं ना कहीं ग्रीक साइंटिस्ट को बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है, बट एक समय पे पास्ट में हमारे इंडियन साइंटिस्ट भी बहुत कुछ कर रहे थे। अब यहाँ पे अभी के कंडीशन में बात की जाए तो अभी की कंडीशन में इंडियन साइंटिस्ट की दुनिया भर में उतनी वैल्यू नहीं है। हमारा जो साइंटिफिक कंट्रीब्यूशन है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ये सब थोड़ा कम है। अब बात करते हैं स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में साइंटिस्ट के बारे में। देखिए स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो साइंटिस्ट हैं, जॉन लियोनाइडस की लीडरशिप के अंदर में उन्होंने एक डाटाबेस बनाया है लगभग एक लाख साठ हजार साइंटिस्ट का, जो कि टॉप टू परसेंट साइंटिस्ट है वर्ल्ड के। ये डाटाबेस आपको इस लिंक में मिल जाएगा। इस डाटाबेस को बनाने में क्या-क्या रेफरेंसेस को प्रयोग किया गया, तो स्टैंडर्ड इंडिकेटर्स को प्रयोग किया गया, citations, H index, co authorship, composite, मतलब H index, citations, co authorship. दोस्तों ये जब साइंटिफिक जर्नल्स छपते हैं, जब किसी बड़े आप कह सकते हो हेल्थ जर्नल में या मेडिकल जर्नल में या किसी भी जर्नल में, साइंस एंड टेक के जर्नल में आपका आर्टिकल छपता है, तो इससे आपकी साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग पूरी दुनिया में बढ़ती है। और ये जो साइटेशन इंडेक्स है, इसके रिसोर्स डाटाबेस क्या है, तो Scopus and Web of Science पे जो भी अलग-अलग साइंटिस्ट अपने पब्लिकेशंस पब्लिश करते हैं उनका एक रेफरेंस रहता है, उसका एक रिकॉर्ड रहता है। तो इन रिसर्च पेपर्स को जो पब्लिश किया गया उसके आधार पर दुनिया भर में एच इंडेक्स की मदद से, एच इंडेक्स क्या पता करता है, this is a measure of the impact of an author's work and other people's research. याद रखिएगा, H index is the measure of the impact of an author's work and other people's research. तो एच इंडेक्स की मदद से ओवरऑल ये जो डाटाबेस बनाया गया है लगभग एक लाख साठ हजार लोगों का, इसमें सिस्टमैटिकली रैंक किया गया है दुनिया भर के साइंटिस्ट को कि उन्होंने साइंस में क्या अपना ये कह सकते हैं कि कंट्रीब्यूशन दिया है। इंडिया के कितने साइंटिस्ट पहुँचे हैं टॉप टू परसेंट में? पंद्रह सौ चौरानवे इंडियंस पहुँचे हैं top two scientist, top two percent of the scientist of the world में। अब देखा जाए तो पंद्रह सौ चौरानवे एक छोटा नंबर नहीं है, बट जब एक लाख साठ हजार की बात हो रही है तो आप कह सकते हो कि पंद्रह सौ चौरानवे एक छोटा नंबर है। हम एक परसेंट से भी कम है। एक लाख साठ हजार का दस परसेंट कितना हो गया? सोलह हजार। एक परसेंट कितना हो गया? सोलह सौ। तो भाई हम लोग अभी एक परसेंट भी नहीं है overall top ten percent of the scientist के, बट फिर भी चलिए ठीक है, कहीं ना कहीं हमने कुछ प्रोग्रेस तो की है। अगर इस रिपोर्ट का अप्रेजल किया जाए, एनालिसिस किया गया, क्या निकल के आता है कि भाई discipline of science, technology, medicine और अलाइड एरियाज में इंडिया में साइंटिस्ट सामने आए हैं। साइंटिस्ट जो कि गवर्नमेंट सपोर्टेड इंस्टीट्यूशंस में काम करते हैं, उन्होंने सुप्रीमेसी दिखाई है साइंस और टेक्नोलॉजी में। जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में काम करते हैं उन्होंने सुप्रीमेसी दिखाई है मेडिसिन और अलाइड एरियाज में। ऑब्वियसली बात है मेडिसिन वाले एरियाज में साइंटिस्ट ज़्यादा प्रोग्रेस दिखाएंगे, क्योंकि pharmaceutical companies billions of dollars invest करते हैं दवाइयों को डेवलप करने में, तो ऑब्वियसली बात है साइंटिस्ट को वहां पे काफ़ी सपोर्ट मिलता है। कोर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कंसेप्ट जहाँ पे सीधे सीधे प्राइवेट कंपनी को प्रॉफिट मोटिव नहीं दिखता है, वहां पे पैसा कौन एलोकेट करता है? सरकार एलोकेट करती है। फिर ये देखा गया कि इस रिपोर्ट के दम पे पता चल रहा है कि जिन साइंटिस्ट को भी इंडिया की तरफ से इंक्लूड किया गया है उनकी जो कवरेज है अर्बन और रूरल एरियाज में वो अच्छी है। ठीक है, कुछ डिसिप्लिन से साइंटिस्ट बहुत ज्यादा हैं और कुछ डिसिप्लिन से साइंटिस्ट बहुत कम है। ये पूरा ट्रेंड मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूं। तो देखिए जो हमारे इंस्टीट्यूट्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस हैं, हमारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, स्टेट यूनिवर्सिटीज है, गवर्नमेंट फंडेड रिसर्च इंस्टीट्यूशन है, यहाँ पे बहुत सारे साइंटिस्ट इंक्लूड किए गए। स्पेशली बात की जाए तो कुछ इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट जिनका नाम आपने सुना होगा, Indian Institute of Science Bengaluru, Indian Statistical Institute Kolkata, Indian Institute of Technology, National Institute of Technology, इन सबसे बहुत सारे साइंटिस्ट को मिला है ये रिकॉग्निशन। यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली और यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद से भी कुछ लोग आगे आए हैं। कहीं ना कहीं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में जो लोग आगे आए हैं वो गवर्नमेंट सपोर्टेड इंस्टीट्यूशन से ज़्यादा हैं। प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से कौन लोग आए हैं जो मेडिसिन की फील्ड में काम कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे प्राइवेट कॉलेजेस से भी साइंटिस्ट आगे आ रहे हैं और इस लिस्ट में अपनी जगह बना रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि जो हमारे अर्बन हब्स ऑफ एजुकेशन है, जो हमारी सिटीज़ हैं, जो हमारे आप कह सकते हो ना कि टॉप लेवल के रिसर्च एंड डेवलपमेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहां पे काम प्रॉपर तरीके से हो रहा है। ऐसा नहीं है कि हम लोग कुछ कर ही नहीं रहे। एक और बात तो भाई internal medicine, general medicine, anatomy, ophthalmology, nutrition, diabetics, ये थोड़ा हेल्थ से रिलेटेड चीजें आपको दिख रही हैं। अभी ऐसे हेल्थ से रिलेटेड चीजों में प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के साइंटिस्ट को ज्यादा रिकॉग्निशन मिला है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स के साइंटिस्ट को ज्यादा रिकॉग्निशन नहीं मिला है। तो कहीं ना कहीं प्राइवेट और गवर्नमेंट के इकोसिस्टम में फर्क होगा, तभी ये डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया है, the pharmacy council of India है, और जो आपका रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशंस है जो कि मेडिकल फील्ड में रेगुलेशन करते हैं, उनको ये ध्यान देने की जरूरत है कि जो हमारे सरकारी पढ़ाई वाले इंस्टीट्यूशन है वहां पे मेडिकल के फील्ड में ज्यादा लोग आगे क्यों नहीं आ पा रहे हैं।
फिर कहीं ना कहीं आप देखिए अप्लाइड फिजिक्स में image processing, artificial intelligence, mechanical engineering, organic chemistry, polymers, यहाँ पे बहुत सारे साइंटिस्ट आए हैं, 50 से ज़्यादा साइंटिस्ट हैं लेकिन 100 से कम साइंटिस्ट हैं इस लिस्ट से। कुछ ऐसे डिसिप्लिन्स भी हैं दोस्तों जहाँ पे ज़्यादा अवार्ड्स हमको नहीं मिले हैं, जैसे कि एनेस्थीसियोलॉजी, एनेस्थीसिया देने वाली जो पढ़ाई है, applied mathematics, critical care and emergency, genetics, hereditary, geology, इन सब में ज़्यादा इंडिया के साइंटिस्ट को रिकॉग्नाइज नहीं किया गया। तो कहीं ना कहीं इन सब में जो साइंटिस्ट इन्वॉल्व हैं और जो भी इंस्टीट्यूशंस इन्वॉल्व हैं स्टडी में, उनको और मेहनत करने की ज़रूरत है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में रिसर्च और इनोवेशन को बढ़ाने की बात की गई, तो अगर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को पूरी तरीके से मीट करना है तो हमको अपने जीडीपी का जो हिस्सा हम रिसर्च और इनोवेशन में खत्म करते हैं वो बढ़ाना पड़ेगा। अभी के लिए हम अपने जीडीपी का एक परसेंट से कम हिस्सा खत्म करते हैं कहाँ पे, रिसर्च और इनोवेशन में। और इन सब चीज़ों को बढ़ाने के लिए हम एनआरएफ को डेवलप कर सकते हैं, नेशनल रिसर्च फाउंडेशन। ये नेशनल रिसर्च फाउंडेशन क्या करेगा, रिसर्च और इनोवेशन करेगा सारे हाई एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में। कैसे हमारे साइंटिफिक इकोसिस्टम को बूस्ट किया जा सकता है, जिसके बारे में इनपुट्स देगा। एनआरएफ के चार डिवीजन हैं, साइंसेस, टेक्नोलॉजी, सोशल सर्विसेज और आर्ट और ह्यूमैनिटी। आगे के समय में इसमें एग्रीकल्चर और एनवायरनमेंट जैसे डोमेन भी जोड़े जा सकते हैं। तो एनआरएफ को अगर प्रॉपर पैसे अवेलेबल किए जाएं तो ये एक पोटेंट बॉडी बन सकती है। तो merit based equitable peer reviewed research funding, peer reviewed मतलब कि आपने अगर कोई पब्लिकेशन पब्लिश किया एज अ साइंटिस्ट, तो आपका पब्लिश किया हुआ पब्लिकेशन आपके साथ का साइंटिस्ट पढ़ के बताएगा कि भाई इसमें क्या सही है और क्या नहीं सही है। तो आत्मनिर्भर भारत अभियान के चलते, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के चलते, ये जो report for standard and Stanford University हमको बताती है कि हम कौन से इलाकों में पीछे हैं और हम आगे बढ़ने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं। तो ये था एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको कुछ सीखने को मिलेगा। एसोसिएट प्रोफेसर साहब के गिरीसन ने इस आर्टिकल को लिखा है, इनपुट्स दिए जॉस चाकुथुलम जी ने, जो कि director centre for rural management Kottayam Kerala में। So thank you for watching friends, have a great day, good bye.